यहाँ पर मेरे पास पांच त्रिभुज हैं और मैं जानना चाहता हूं कि इनमें से कौन सा त्रिभुज कौन से त्रिभुज के साथ सर्वांगसम है। तो चलो सबसे पहले सर्वांगसम त्रिभुजों को साबित करने के लिए मैं कसौटियां लिख लेता हूं। तो यहाँ पर हमारे पास हैं ये चार कसौटियां। पहली है भुजा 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 कसौटी, जहां पे तीनों भुजाएं सर्वांगसम हो। फिर है हमारे पास भुजा कोण भुजा कसौटी, जहां पे दो सर्वांगसम भुजाओं के बीच वाला कोण सर्वांगसम हो। और फिर है हमारे पास कोण भुजा कोण कसौटी और है हमारे पास कोण कोण भुजा कसौटी। तो चलो यहाँ पर हम एक एक त्रिभुज लेके सर्वांगसम ढूंढते हैं। तो यहाँ पर जो पहला त्रिभुज है वो है यहाँ पर ए बी सी, और यहाँ पर मैं देख रहा हूँ यह है कोण कोण भुजा जो हमें यहाँ दी गई है। यहाँ कोण है 40, यहाँ कोण है 60 और ये भुजा है 7। तो हमें ढूंढना है एक ऐसा त्रिभुज जहां पर कोण कोण भुजा हो, पर हमें चाहिए होंगे 40 डिग्री, 60 डिग्री और 7। 60, 40 और 7 नहीं चलेगा। जो 7 है वो 60 के आसन्न होना चाहिए, उसके बाजू में होना चाहिए, उसके पास होना चाहिए, और जो 7 है वो 40 के सम्मुख होना चाहिए। तो चलो ढूंढते हैं। तो यहाँ पर तो जो 7 है वो 40 और 60 के बीच में है, तो ये तो कुछ कोण भुजा कोण है, तो ये तो हमारे एबीसी के साथ मिलता जुलता नहीं है। यहाँ पर भी कोण भुजा कोण है, जहाँ पे भुजा दोनों कोणों के बीच में है, तो ये भी नहीं मिलता। यहाँ पर है कोण कोण भुजा, लेकिन यहाँ पर मैं देख रहा हूं कि कोण है 60 40 और यहाँ पर कोण है 40 और 60। यहाँ पर जो भुजा है 7 वो 60 के आसन्न है, 40 के सम्मुख है। यहाँ पर जो भुजा है 7 वो 40 के आसन्न है और 60 के सम्मुख है, तो ये तो सर्वांगसम नहीं दिख रहा। यहाँ पर देख रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास है कोण कोण भुजा, और अगर हम देखें तो यह 40, 60 और 7, ये भी है 40, 60 और 7। यहाँ पर 7 60 के आसन्न है, 40 के सम्मुख है। यहाँ पर भी देखो तो 7 60 के आसन्न है और 40 के सम्मुख है, तो यानी कि ये दोनों त्रिभुज ए बी सी और ये वाला त्रिभुज सर्वांगसम है। तो यहाँ पर है त्रिभुज ए बी सी, तो यहाँ पर ये ए जो है 60, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ ये है ए जो है 60, यहाँ पर जो 60 है वो है एन, तो मैं इसके साथ यहाँ लिख लेता हूँ जो 60 है वो है एन। और फिर मैं जाता हूँ यहाँ बी पर, तो बी पर तो यहाँ पर कोण नहीं दिया गया है, वो तो हम 180 के जरिए निकाल ही सकते हैं, पर चलो यहाँ पर जो बी के साथ होगा वो होगा एम, जहाँ पर कोण नहीं दिया गया है, तो बी जो है वो सर्वांगसम होगा एम के। और आखिरी जो कोण है वो है यहाँ पे 40, और यहाँ पर भी हम ले लेते हैं 40, तो यहाँ पर जो 40 है वो है सी, यहाँ पर जो 40 है वो है ओ, तो यहाँ पर जो सी है वो सर्वांगसम है ओ के। तो यहाँ मैं कह सकता हूँ कि जो त्रिभुज ए बी सी है वो सर्वांगसम है त्रिभुज एन एम ओ के, और ये सर्वांगसम है कोण कोण भुजा कसौटी से। तो कोण कोण भुजा, कोण कोण भुजा कसौटी से हमने ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम साबित कर दिए। चलो अब अगला त्रिभुज देखते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है कोण भुजा कोण, जहाँ पर जो भुजा है वो 40 और 60 के बीच में है। तो चलो यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर भी मैं देख रहा हूँ कि यह कोण भुजा कोण और जो भुजा है वो दोनों कोणों के बीच में है, लेकिन यहाँ पर 40 ऊपर है 60 नीचे है, यहाँ पे 60 ऊपर है 40 नीचे है। तो कोई तकलीफ की बात नहीं है, इस त्रिभुज को हम घुमा सकते हैं। जब इसे हम घुमा देंगे तो 60 नीचे हो जाएगा, 40 ऊपर हो जाएगा। बस देखने की बात यह है कि कोण है 40 40 60 60 और उन दोनों कोणों के बीच में ही है भुजा 7। तो ये दोनों त्रिभुज भी सर्वांगसम हैं। बस जरा नाम का हमें ध्यान रखना होगा अच्छे से। तो चलो हम देखते हैं, पहले ले लेते हैं ये 40 वाला। तो यहाँ पर जो 40 है वो है शीर्ष ई, तो यहाँ पर मैं शीर्ष ई लिख देता हूँ। तो जो शीर्ष ई है यहाँ पर 40, तो यहाँ पर जो 40 है वो है शीर्ष जी, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ जी। उसके बाद मैं जाता हूँ 60 पे, तो यहाँ पे जो 60 है वो है यहाँ पर डी और यहाँ पे जो 60 है वो है एच। तो जो डी है वो सर्वांगसम है एच के। और फिर यहाँ पर बच जाता है ये कोण जिसका मान नहीं दिया गया है एफ, और यहाँ पर ये आई। तो यहाँ पर जो एफ है वो सर्वांगसम हो जाएगा आई के। तो अब हमें मिल रहा है कि जो त्रिभुज है, त्रिभुज ई डी एफ, त्रिभुज ई डी एफ वो सर्वांगसम है, वो सर्वांगसम है त्रिभुज जी एच आई के, जी एच आई के इस वाले त्रिभुज के। और ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हैं कोण भुजा कोण कसौटी से। और यहाँ पर कोई और त्रिभुज यहाँ पर नहीं है जो कोण भुजा कोण जैसा हो। ये है यहाँ पर कोण कोण भुजा और ये भी है कोण कोण भुजा। तो यहाँ पर ए बी सी सर्वांगसम है एन एम ओ के, तो ए बी सी त्रिभुज सर्वांगसम है त्रिभुज, त्रिभुज एन एम ओ के कोण कोण भुजा से। और त्रिभुज ई डी एफ, त्रिभुज ई डी एफ सर्वांगसम है त्रिभुज जी एच आई के, जी एच आई के कोण भुजा कोण कसौटी से। अब बच गया ये वाला त्रिभुज जे के एल। यहाँ पर यह है कोण कोण भुजा, पर हमने देखा कि इसके जैसे जो कोण कोण भुजा है जो 60 40 7 है वो यहाँ पर किसी के पास नहीं है। तो यही दो त्रिभुज की जोड़ियां हैं जो सर्वांगसम हैं।